micro:bit में एक Dodging Game बनाना सीखते हैं, जिसमें हम ए और बी बटन पुश करके जो हमारा प्लेयर है उसको मूव कर सकते हैं और ऊपर से गिरते हुए ऑब्जेक्ट्स को हमें अवॉइड करना है। अगर तीन बार हमारे पास तीन लाइव्स हैं, अगर तीन बार कोलिजन हो जाता है तो गेम ख़त्म हो जाएगा। ये गेम हम Simulator में भी खेल सकते हैं और इसको हम ट्रांसफ़र करके micro:bit में भी खेल सकते हैं। गेम बनाने के लिए हम जाते हैं makecode.microbit.org और यहाँ जाके हम कह रहे हैं न्यू प्रोजेक्ट, और हम प्रोजेक्ट का कुछ भी नाम दे सकते हैं। हम कह देते हैं डॉज फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स। तो हम यहाँ पर क्या चाहते हैं कि हम एक सबसे पहले एक प्लेयर की स्प्राइट बनाना चाहते हैं, यानी कि जो ये हमारे पास यहाँ पे एक फाइव बाई फाइव की एलईडी की ग्रिड है, इसमें से हम एक आ, को ग्रिड को लाइट अप करके असाइन कर रहे हैं कि वो हमारा प्लेयर है। तो इसके लिए हम जाते हैं एडवांस में और गेम्स में, और गेम में जाके हम कह रहे हैं create a sprite at x equals two and y equals two. तो यहाँ पर जो हमारे ये एलईडीज थे micro:bit के ऊपर, इनके कोऑर्डिनेट्स हैं कि जो लेफ्ट टॉप जो एलईडी है वो ज़ीरो ज़ीरो है, यहाँ पर फिर ये वन टू थ्री फोर ऐसे बढ़ रहा है और नीचे भी ये वन टू थ्री फोर ऐसे बढ़ रहा है। तो ये समझने के लिए हम वेरिएबल्स में जाके एक नया वेरिएबल बना रहे हैं और हमारा वेरिएबल का नाम हम दे रहे हैं प्लेयर, और हम कह रहे हैं कि on start set the player to create a sprite at x equals two and y equals two. तो x equals to y equals to जो है वो है एकदम सेंटर ऑफ द ग्रिड में। तो हम चाहते हैं कि एलईडी जो हमारा प्लेयर जो है वो बॉटम रो में जो है वहाँ पर मूव करे। तो स्टार्टिंग पोजीशन हम कुछ भी कह सकते हैं, पर मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि x to Y four. तो हमारे को बॉटम रो में मिडल में हमारा ये जो स्प्राइट है ये हमारी ये प्लेयर है। अब इसको हम मूव करना चाहते हैं तो हम चा, चाहते हैं कि जब ए बटन दबाएं तो ये लेफ्ट की तरफ मूव करे और बी दबाएं तो ये राइट की तरफ मूव करे। तो इसके लिए हम जाते हैं इनपुट पर, और इनपुट पर हम कह रहे हैं कि when button A is pressed, game में जाकर हम कह रहे हैं जो ये प्लेयर नाम का वेरिएबल जो है इसकी वैल्यू एक्स वैल्यू को चेंज बाय माइनस वन, क्योंकि हम इसको लेफ्ट की तरफ मूव करना चाहते हैं। तो ये हम कोड टेस्ट करके देख सकते हैं। तो अगर हम अपने Simulator में ए बटन दबा रहे हैं तो हमारी जो प्लेयर स्प्राइट है वो लेफ्ट की तरफ मूव कर रही है। हम इसी को डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहे हैं और ये ग्रे आउट हो गया है क्योंकि ये कह रहा है कि इस वक्त कोई एरर है और एरर क्या है कि हम बटन ए दोनों तरफ असाइन कर रहे हैं। तो यहाँ हम ड्रॉप डाउन करके कह रहे हैं button B. So when button B is pressed, जो प्लेयर नाम का वेरिएबल है उसकी एक्स की वैल्यू जो है, एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू जो है उसको वन से चेंज करना, यानी ताकि वो राइट की तरफ मूव करे। तो अब हमारा प्लेयर जो है वो प्लेयर की स्प्राइट हम उसको ए और बी बटन दबा के लेफ्ट और राइट मूव कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम जो हमारे फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स थे उनको ड्रॉप कैसे करते हैं ये सीखते हैं। तो इसके लिए हम एक और वेरिएबल क्रिएट करते हैं। तो मैं वेरिएबल में जाके मेक अ वेरिएबल कह रहा हूँ और लेट्स से उसको, उसका नाम मैं दे देता हूँ फॉलिंग ऑब्जेक्ट। तो अब बिल्कुल वैसे जैसे हमने यहाँ पर ऑन स्टार्ट प्लेयर को सेटअप किया था कि कहाँ पर प्लेयर की स्प्राइट लाइट अप हो, हम यहाँ पर कह रहे हैं कि फॉरएवर, because जो ऑब्जेक्ट है वो हम चाहते हैं कि वो फॉरएवर नए नए ऑब्जेक्ट जनरेट होते रहें और नीचे ड्रॉप होते रहें। तो हम कह रहे हैं forever set the variable call falling object. और हम कहाँ चाहते हैं कि ये ऑब्जेक्ट्स आए, हम चाहते हैं कि ये टॉप रो में आए और उसके बाद नीचे गिरे। तो टॉप रो मीन्स गेम में जाकर हम फिर से क्रिएट स्प्राइट ला रहे हैं। और अब अगर हम टॉप रो में चाहते हैं तो हम कह रहे हैं कि इन ऑब्जेक्ट्स की जो इनिशियल पोजीशन है वो होगी y इक्वल ज़ीरो और x जो है वो हम चाहते हैं कि टॉप रो में रैंडम में कहीं पर भी बिटवीन ज़ीरो एंड फोर उसकी वैल्यू हो। तो रैंडम, ये जो रैंडम वैल्यू सेट करने के लिए हम मैथ में जाकर यहाँ से ला रहे हैं पिक अ रैंडम वैल्यू, और हम कह रहे हैं रैंडम वैल्यू क्योंकि यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो है और जो फिफ्थ एलईडी है उसमें x की वैल्यू फोर हो जाती है। तो हम कह रहे हैं pick for the x coordinate, pick any value between zero and four. तो अब जो है यहाँ पर हमारे ये स्प्राइट सेटअप हो रहे हैं और ये समझने के लिए कि ये एक एक करके सेटअप हुए थे, मैं यहाँ बेसिक में जाकर एक पॉज डाल रहा हूँ जस्ट टू शो यू कि ये एग्जीक्यूशन इसका कैसे हुआ। तो ये जो है हमारे प्रोग्राम में पहली स्प्राइट यहाँ, सेकंड यहाँ, थर्ड यहाँ, फोर्थ यहाँ, ये इस तरीके से सेटअप हो रही हैं। ये रैंडमली अभी भी पीछे सेटअप होती जा रही है, बट बिकॉज, uh, ऑलरेडी लिट है इसलिए हमें दिख नहीं रहा है। तो अब हम नेक्स्ट क्या चाहते हैं कि ये एट रैंडम ऊपर ऑब्जेक्ट्स हमारे फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स आ रहे हैं, अब हम चाहते हैं कि ये नीचे की तरफ गिरें। तो नीचे की तरफ गिरने का मतलब है कि हम चाहते हैं कि y की वैल्यू जो है वो चेंज हो। तो यहाँ y की वैल्यू जो थी वो ज़ीरो थी, तो हम चाहते हैं कि वो y की वैल्यू जो है y1, y2, y3, y4 इस तरीके से हो। तो इसके लिए हम वापस गेम में जाके कह रहे हैं हम ये कमांड ला रहे हैं सेट जो स्प्राइट की एक्स या वाई वैल्यू है उसको चेंज करो। तो यहाँ पे हम पहले ये सिलेक्ट कर रहे हैं कि हमारा यहाँ पर है वो वेरिएबल फॉलिंग ऑब्जेक्ट और उसके बाद हम कह रहे हैं कि y की वैल्यू जो है उसको वन से चेंज करो। और अगर अब मैं इसको यहाँ डालता हूँ तो हम टेस्ट करके देखते हैं। तो हमारे यहाँ पर अब जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक्चुअली ऊपर वाली रो में आ रहे थे और फिर नीचे एक गिर रहे थे और हम चाहते हैं कि ये जो प्रोसेस है ये पाँच बार रिपीट हो जाए ताकि वो ऊपर से स्प्राइट जनरेट होके नीचे तक गिरे। तो इसके लिए हम इसमें लूप्स में जाके कह रहे हैं कि रिपीट दिस फाइव टाइम्स। तो ये अब जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं ये नीचे गिरने शुरू हो गए हैं और ये ऊपर रैंडमली जनरेट होने शुरू हो गए हैं। और ये किस स्पीड से नीचे आए ये हम चेंज कर सकते हैं। ये जो हमने यहाँ पॉज डाला है, तो अगर हम पॉज की वैल्यू बहुत कम कर देते हैं, हंड्रेड मिली सेकेंड कर देते हैं। अब हम ये भी चाहते हैं कि जब ये नीचे आए तो ये डिलीट हो जाए। तो इसके लिए हम गेम में जाके कह रहे हैं डिलीट स्प्राइट की कमांड ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि जब ये स्प्राइट ऊपर की रो में जनरेट हो, नीचे आए और जब नीचे आए तब ये गायब हो जाए। और स्प्राइट नहीं, सॉरी, यहाँ पे हमारे को चेंज करना है कि फॉलिंग ऑब्जेक्ट, और इसीलिए हमारे को ये एरर मिल रहा था। अब ये जो है हमारा प्रोग्राम ये ठीक जनरेट ठीक चल रहा है कि हमारे पास ये ऑब्जेक्ट्स हैं और ये गिर रहे हैं और इनकी स्पीड हम इस पॉज की वैल्यू चेंज करके कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब हमारे पास हमने दो चीज़ें कर ली हैं कि हमारा जो प्लेयर स्प्राइट है वो हम ए और बी दबा के मूव कर पाते हैं, हमारे फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स रैंडमली जनरेट होके नीचे गिर रहे हैं, और हमें अब फाइनल जो चीज़ सेटअप करनी है वो करनी है कि कोलिजन डिटेक्शन। कोलिजन डिटेक्शन के लिए हम गेम में ही जा रहे हैं और यहाँ पर हम कह रहे हैं इज वन पर्टिकुलर स्प्राइट, जो कि हम यहाँ पर कह रहे हैं कि if the falling object is touching this the other sprite called player, तो मैं यहाँ डुप्लीकेट करके ये ला रहा हूं। तो हम यहाँ पे कंडीशन क्या चेक करना चाहते हैं कि if the falling object is touching the player then let's say जो भी हम करना चाहते हैं, let's say game over करना चाहते हैं। तो अब ये टेस्ट करने के लिए हम जा रहे हैं लॉजिक में और लॉजिक्स में हम ये कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं कि इफ दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट कि फॉलिंग ऑब्जेक्ट जो है is touching the player then do something. तो सिंपल गेम बनाने के लिए अभी मैं यहां जाके कह रहा हूं कि अगर वो टच करेगा तो गेम ओवर।
और इस, ये जो हम कंडीशन चेक कर रहे हैं, हम इसको डिलीट ऑब्जेक्ट करने से पहले चेक करना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि गिरता हुआ ऑब्जेक्ट जो है वो अगर प्लेयर से छू जाए तो हम, हमारा गेम जो है वो ओवर हो जाए। तो अगर अब मैं इसको खेलता हूँ तो जैसे ये टच होगा हमारा गेम जो है वो ख़त्म हो गया। एक बार और टेस्ट करते हैं। ए बी बटन दबा के, ए और बी बटन साथ दबा के गेम रीस्टार्ट होता है और हम ए और बी से अपना स्प्राइट मूव कर सकते हैं। और अगर स्प्राइट हमारा कोलिजन हो जाता है तो हमारा गेम जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो नेक्स्ट हम क्या करते हैं, एक लास्ट चीज़ इसमें डाल देते हैं कि हम लाइव्स की कॉन्सेप्ट डाल देते हैं कि केवल एक के बाद नहीं, हम यहाँ पे अपने प्लेयर को तीन लाइव्स दे देते हैं। इसके लिए हम फिर वेरिएबल्स में जाके एक नया वेरिएबल बना देते हैं लाइव्स, और हम कह रहे हैं कि जब गेम शुरू होगा तो ऑन स्टार्ट वेरिएबल्स में जाके हम लाइव्स की, लाइव्स नाम का वेरिएबल जो है इसकी वैल्यू सेटअप कर देते हैं थ्री। और फिर हम क्या चाहते हैं कि जब पहली बार फॉलिंग ऑब्जेक्ट प्लेयर से टच हो तो नॉट दैट कि गेम ओवर हो जाए, बट लाइफ जो है वो एक कम हो जाए। तो इसके लिए फिर हम फिर से वेरिएबल में जाके यहाँ कह रहे हैं कि अगर falling object touches the player then change the variable called lives by one. और फिर हम एक और कंडीशन चेक करना चाहते हैं, तो मैं इसको डुप्लीकेट कर रहा हूं और हम यहाँ क्या चाहते हैं कि लाइव्स का जो वेरिएबल है अगर उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाए तब गेम ओवर हो जाए। तो इसके लिए हम यहाँ पर चेक करना चाहते हैं इक्वालिटी, तो हम लॉजिक में जाके ये इक्वालिटी चेक करने का कंपैरिजन ला रहे हैं और हम यहाँ कह रहे हैं कि if this variable called lives is equal to zero then the game is over. तो यहाँ हमारा लॉजिक क्या है कि फॉलिंग ऑब्जेक्ट में हमने कहा कि create a sprite at x and x की वैल्यू होनी चाहिए any random value between zero and four और वाई ज़ीरो, ताकि वो ऊपर की फर्स्ट रो में जनरेट हो। फिर हमने कहा कि रिपीट फाइव टाइम्स जो फॉलिंग ऑब्जेक्ट नाम का जो हमारा स्प्राइट है उसकी वैल्यू, उसकी वाई की वैल्यू एक से बढ़ाते रहो, तो वो ज़ीरो है, फिर वन टू थ्री फोर इस तरीके से पांच बार जो है वो चेंज होगी। और जब उसको एक नीचे लाओ तो थोड़ा पॉज दे दो, और इस पॉज से हम फॉलिंग ऑब्जेक्ट की स्पीड जो है वो हम कंट्रोल करते हैं। और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अगर फॉलिंग ऑब्जेक्ट प्लेयर को छू रहा है तो लाइव्स नाम का वेरिएबल जिसकी इनिशियल वैल्यू हमने थ्री सेट करी थी उसकी वैल्यू वो कर दो माइनस वन।
और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अगर ये क्योंकि जैसे ही तीन है तो three minus one minus one minus one ऐसे करके जब ज़ीरो होगी तब गेम ओवर। तो हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो ए और बी बटन साथ दबा के गेम हमारा शुरू होता है और हम ये लेफ्ट एंड राइट मूव हो सकते हैं। तो तीन बार अगर हमारी अब लाइफ्स हमारे को तीन मिल गई हैं और अगर तीन लाइफ जब ख़त्म हो जाती हैं तो हमारा गेम जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो नेक्स्ट हम इस गेम को micro:bit में ट्रांसफ़र करते हैं। तो हमारे पास यहाँ ये micro:bit है और इसको मैं अपने कंप्यूटर से यूएसबी केबल से अटैच कर रहा हूँ। और पिछली बार हमने देखा था कि हमने ये डाउनलोड बटन यूज़ किया था या ये सेव बटन यूज़ किया था। इस बार हम ये थ्री डॉट्स दबा रहे हैं और यहाँ पर हम ये कह रहा है कि connect the micro:bit to your computer with a USB cable and then pair your device. तो हम यहाँ पेयर योर डिवाइस कह रहे हैं। तो यहाँ पे ये micro:bit रिकग्नाइज कर रहा है। मैं इसको सिलेक्ट करके कह रहा हूँ कनेक्ट। तो ये हमारा डिवाइस जो है ये पेयर हो गया है और अब हम यहाँ पे कह रहे हैं डाउनलोड टू micro:bit. तो मैं यहाँ डाउनलोड कर रहा हूँ और ये हमारा गेम जो है ये micro:bit में शुरू हो गया है और हम इसको लेफ़्ट राइट मूव हो सकते हैं और ऑलरेडी दो लाइव्स हम लूज़ कर चुके हैं। अगर एक और कोलिजन हुआ तो गेम जो है वो ख़त्म हो जाना चाहिए। तो आई होप आपको समझ में आया हो कि आप micro:bit में कैसे गेम बना सकते हैं, उसको कैसे Simulator में खेल सकते हैं और कैसे आप उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने micro:bit पर। अगर जो मैंने यहाँ पे कुछ कुछ प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स बोली हैं, जैसे वेरिएबल की बात हमने करी, लूप्स की बात करी, कंडीशनल स्टेटमेंट्स की बात करी, अगर ये आपको ठीक से समझ में नहीं आ रही हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप मेरे YouTube channel youtube dot com slash Kalateet Kaushal में जाएं और यहाँ पर अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, ये जो computer programming with Scratch in Hindi ये प्लेलिस्ट है, अगर आप इसमें जाएंगे तो यहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप समझाया था कि एल्गोरिदम क्या है और लूप्स क्या हैं और बूलियन एंड कंडीशनल स्टेटमेंट्स और नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं। ये कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं। ये जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं ये सब कंप्यूटर प्रोग्राम्स में काम आती हैं। जैसे अगर मैं यहाँ ड्रॉप डाउन करके यही कोड जो है इसको मैं जावास्क्रिप्ट में देख रहा हूँ तो ये जावास्क्रिप्ट में भी ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट जो हैं ये सब लगी हुई हैं कि इफ देन कंडीशनल स्टेटमेंट्स हैं, लूप्स हैं, फंक्शंस हैं। और यही चीज़ अगर मैं यहाँ पाइथन में इसी कोड को देखना चाहता हूँ तो अगेन ये सारी फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हमारे को यहाँ पर भी मिलती हैं। तो जितना आपके फंडामेंटल स्ट्रांग होंगे उतना आप जो है अलग-अलग लैंग्वेजेस में प्रोग्रामिंग करना सीखेंगे।
आई होप इस ट्यूटोरियल से आपको कुछ आइडिया मिला कि micro:bit में आप गेम्स कैसे बना सकते हैं।